अगला पॉइंट है हमारा डिपॉजिटरी रिसिप्ट्स। सबसे पहले हमारे चैप्टर का नाम क्या है हमारा? Business finance, source of finance. हमारा फाइनेंस, जैसे अगर कोई भी व्यापार है, कोई भी बिजनेस है, उसको अपने बिजनेस को अच्छे तरीके से चलाने के लिए पैसे की जरूरत पड़ेगी, तो वो बिजनेसमैन पैसे कहाँ कहाँ से ले सकता है। और यहाँ मैं बिजनेसमैन की अगर मैं बात करूँ तो मैं कंपनी को लेके चलूंगा, और कंपनी क्या होता है, जिसने रजिस्ट्रेशन करवाया हो कंपनीज एक्ट के अंदर, यानी एक ऑर्गेनाइजेशन जिसके आगे प्राइवेट लिमिटेड या लिमिटेड वर्ड का इस्तेमाल होता है, उसे क्या बोलते हैं हम, कंपनी बोलते हैं। तो वो पैसे कहाँ कहाँ से इंतजाम करें, तो सबसे पहले तो टर्म्स के आधार पे अगर मैं बताऊं तो वो हो सकता है लॉन्ग टर्म, हो सकता है मीडियम टर्म, हो सकता है शॉर्ट टर्म। अगर मैं लॉन्ग टर्म की मैं बात करूं तो 10 साल से ऊपर के लिए जब कभी भी आप पैसे का इंतजाम यानी कर्जा लोगे तो उसे लॉन्ग टर्म बोलेंगे। 1 से लेके 10 साल के बीच का रहेगा तो उसे मीडियम टर्म बोलेंगे, और जब हमारा होगा 1 साल से कम के लिए तो उसे शॉर्ट टर्म बोलेंगे। ये तो हो गया टर्म्स। कहां कहां से पैसा ले सकता है? ऑनर फंड से। ऑनर फंड से इक्विटी शेयर से पैसे लिया जा सकता है, प्रेफरेंस शेयर से पैसे लिया जा सकता है, और रिटेन अर्निंग से लिया जा सकता है। रिटेन अर्निंग क्या होता है हमने क्लास में डिस्कस किया था। इक्विटी और प्रेफरेंस में डिफरेंस मेजरली पूछा जाता है। डिफरेंस अगर मैं बोलूं तो सबसे पहले मैं मेन पॉइंट बताऊंगा, आप उसका आंसर बताना दोनों में। पहले मैंने लिखा है यहाँ पे इक्विटी और फिर मैं लिख रहा हूं प्रेफरेंस। मैंने बोला डिविडेंड, क्या डिविडेंड के पॉइंट के बेस पे डिफरेंस हो सकता है? इस क्या डिफरेंस होगा इक्विटी में? इक्विटी में फिक्स नहीं होगा और इसमें फिक्स होगा, ठीक है। इसके बाद कैपिटल रिफंड के पॉइंट पे हो सकता है। कैपिटल रिफंड के बेसिस पे, रिफंड के बेसिस का मतलब सबसे पहला बिजनेस जब बंद होगा तो किसको पैसे दिए जाएंगे बताओ? इसको हम सबसे लास्ट में पैसे रिटर्न करेंगे, इसको पहले। इसके बाद हो सकता है वोटिंग राइट के बेसिस पे डिफरेंस। बताओ वोटिंग राइट के बेसिस पे क्या डिफरेंस हो सकता है? इक्विटी वाले को वोटिंग राइट होता है और प्रेफरेंस वाले को वोटिंग राइट नहीं होता। इसके बाद हम कह सकते हैं यहाँ पे ऑनरशिप, ऑनर कौन माना जाता है बिजनेस का? इक्विटी वाला, प्रेफरेंस वाला हमारा ऑनर नहीं माना जाता, ठीक है ना। तो इस बेसिस पे कुछ डिफरेंस है जो कि आपके बुक में भी लिखे हुए हैं और वो सारे पॉइंट्स हमने डिस्कस किए थे। यहाँ पे इसको हम वापस ले तो बायबैक बोलते हैं और इसको वापस लेने पे रिडम्पशन बोला जाता है, ठीक है। आगे हम देखते हैं कॉन्सेप्ट के अंदर। इसके बाद हमने इक्विटी प्रेफरेंस शेयर के बाद देखा था डिबेंचर। डिबेंचर भी एक कर्जा लेने का तरीका है, बिजनेस के लिए पैसे का इंतजाम करने का डिबेंचर भी है, लेकिन फर्क ये रहता है कि डिबेंचर का पैसा क्या होता है, सिक्योर्ड होता है, कोई ना कोई गिरवी ट्रस्टी के पास रख के लेते हैं।
बैंक लोन लेना भी एक तरीका है और इसके साथ साथ हम क्या ले सकते हैं, पब्लिक डिपॉजिट भी ले सकते हैं। इसके बाद शॉर्ट टर्म के अंदर मैंने बताया था, देखो एक तो ऑनर फंड बताया, एक लॉन्ग टर्म डेप्ट बताया, एक शॉर्ट टर्म डेप्ट। सबसे पहले कमर्शियल बैंक था, उसमें बैंक ओवरड्राफ्ट हो सकता है, कैश क्रेडिट हो सकता है, और क्या हो सकता है थर्ड, शॉर्ट टर्म लोन या शॉर्ट टर्म बोरोइंग बोल दो आप। इन तीनों में क्या डिफरेंस था पता है? कैश क्रेडिट के अंदर दो अकाउंट अलग अलग होता है, बैंक ओवरड्राफ्ट में एक ही अकाउंट होता है, और शॉर्ट टर्म में तो ब्याज उसी दिन से चालू हो जाता है जिस दिन से हमने लोन लिया। इसके बाद हमने देखा था इसके अंदर आईसीडी आपका जो भी था इंटर कॉर्पोरेट डिपॉजिट, एक कंपनी दूसरे कंपनी के जब पैसे देके मदद करता है तो उसको आईसीडी बोलते हैं। इसका टेन्योर तीन था, छह महीने का अगर होगा तो रेट होगा पंद्रह परसेंट, तीन महीने के लिए बारह परसेंट, अगर तुरंत जब मांगू तब दे दो तो टेन परसेंट होता है। तीन टर्म्स थे इसके अंदर। इसके बाद क्रेडिटर वगैरह था। लास्ट एक और इंतजाम करने का तरीका है पैसे का। अब ध्यान से देखना, नॉर्मली कंपनी क्या करता है, जैसे मान लेते हैं X Y Z limited, suppose करो डिपॉजिटरी रिसिप्ट्स में, आपके डिपॉजिटरी रिसिप्ट्स में जैसे मान लेते हैं एक कंपनी है एक्स वाई जेड लिमिटेड। अब इसने क्या करा, शेयर्स इशू किए। अब शेयर्स इशू करने के बाद इस शेयर को कौन खरीदेगा, जो इस कंपनी का हिस्सेदार मालिक बनना चाहता है या जिसको पैसे कमाने होते हैं। शेयर खरीदने के दो पर्पस है, एक हम किसी कंपनी में शेयर लगाएं और हमारा पैसा दो गुना जल्दी से हो जाए, हमारा मुनाफा बहुत तेजी से बढ़ जाए। दूसरा क्या हो सकता है, हमारा दूसरा ऑप्शन हो सकता है कि हम इस कंपनी के अंदर अपनी हिस्सेदारी करें, हम अपनी इस कंपनी के अंदर अपना दबदबा बनाएं। दो ही कारण हो सकते हैं, एक इन्वेस्टमेंट, और बेसिकली तो इन्वेस्टमेंट होता है, दूसरा हम इस कंपनी में बने रहें। तो इस कंपनी को मान लेते हैं कि पचास लाख रुपए की जरूरत है 2018 में, तो 2018 में कंपनी ने 50 लाख रुपए का शेयर बेचा हिंदुस्तान के अंदर। ये सारे पब्लिक पता है कहाँ के हैं, इंडिया के। इंडिया के सारे पब्लिक है, तो इंडिया के पब्लिक को तो पता ही है भाई एक्स वाई जेड लिमिटेड है। उसने देखा और सबने पैसे लगाए और 50 लाख का इंतजाम हो गया। अब इंडिया के लगभग लगभग सभी पब्लिक ने इस शेयर को खरीद रखा है। अब कंपनी और ज्यादा एक्सपेंशन करना चाहती है, कंपनी को और ज्यादा आगे लेके जाना है इसको अपने बिजनेस को। तो कंपनी को अगर और ज्यादा आगे लेके जाना है अपने बिजनेस को तो क्या करना पड़ेगा, और पैसे की जरूरत पड़ेगी इसे। अब कंपनी को और चाहिए, मान लेते हैं कि 100 करोड़ रुपए की जरूरत है।
नीड फंड 100 करोड़। अब इंडिया में शेयर तो इशू हो चुका है, हर किसी के पास है। अगर मैं इंडिया में दोबारा इशू करूं तो बिकने के चांसेस क्या है, कम। डिबेंचर इंडिया में कोई ले नहीं रहा, मतलब इंडिया के अंदर पैसे इकट्ठे करने के सारे रास्ते बंद हो गए। तो अब इसे पैसा जो कर्जे का इंतजाम करना होगा वो इंडिया के बाहर करना होगा। तो मान लो यहाँ पे इंडिया है हमारा, ये इंडिया है, और ये मान लेते हैं हम बाहर कोई भी कंट्री मान लो आप, मान लेते हैं यूएसए, ठीक है, कोई भी कंट्री है बाहर। तो एक इंडियन कंपनी, इसको पैसे की जरूरत है। कितने पैसे की जरूरत है? सौ सौ करोड़ रुपए की जरूरत है, जो कि भारत से तो नहीं मिल रहा, तो इसे अपना हाथ पैर मारना पड़ेगा इंडिया के बाहर। इंडिया के बाहर अगर मैं जाके यूएस के किसी फॉरेनर से बोलूं कि मेरी कंपनी इंडिया का इंडियन कंपनी है, मेरे पैसे लगाओ, तो वहां का फॉरेनर यकीन नहीं करेगा। क्योंकि यूएसए का अगर मान लो यूएसए का कोई मेन ऐसा पर्सन जिसपे वहां के लोगों को भरोसा हो और वो बोल दे भाई इस कंपनी में पैसे लगाओ, तो वो कंपनी क्या करेगा, इजीली पैसे लगा देगा उसके अंदर। अगर आप डायरेक्टली जाओगे तो आपका कोई बात नहीं मानने वाला। तो अब इंडिया के अंदर या इंडिया चाहता है कि हम पैसे का इंतजाम करें बाहर से, तो इंडिया को डायरेक्ट यहाँ के पब्लिक से नहीं बात करना, ठीक है ना, डायरेक्ट पब्लिक से बात नहीं करना। इसके लिए सबसे पहले हम जाएंगे जो इंडिया के अंदर बैंक है, इंडिया में बैंक है, और एक बाहर वालों का भी बैंक होगा। जो बाहर वाले का बैंक है और इंडिया वाले, इन दोनों का आपस में तालमेल होता है। अगर ये इंडिया वाला बैंक जो है, जो इंडिया का कोई भी है और ये यूएसए का है, इन दोनों की आपस में बात होती है। अगर ये इससे रिक्वेस्ट कर दे जाके कि एक काम करो ना, मेरे यहाँ पे एक कंपनी बड़ा परेशान है, इसके आप शेयर्स को बिकवा दो वहां, क्योंकि ये पब्लिक आपकी बात को मान लेगा, इसकी बात को तो नहीं मानेगा, ऐसा बोला इसने, क्योंकि ये यूएसए का है। अगर ये जाके पब्लिक में एडवर्टीजमेंट करे कि इस कंपनी के शेयर खरीदो, तो सारे पब्लिक बोलेंगे ये तो हमारे यहाँ का पर्सन ही है, इसकी खरीद लेते हैं। लेकिन भिजवाए किसने यहाँ से, इंडिया के कंपनी ने, हम डायरेक्टली नहीं कर सकते। तो जो यहाँ पे इंडियन का कंपनी है इसे और जो यहाँ पे है, इन दोनों को एक नाम दिया गया है, इसको बोलते हैं कस्टोडियन बैंक। कस्टोडियन बैंक है जिसके अंदर इंडियन कंपनी ने रिक्वेस्ट करा, कस्टोडियन बैंक को इंडियन कंपनी ने रिक्वेस्ट करा कि जी हमारे प्लीज शेयर्स बिकवा दीजिए, आपकी तो बड़ी जान पहचान है यूएसए वालों से, कोई भी कंट्री हो सकता है उससे। फिर इंडियन बैंक वालों ने इससे थोड़े बहुत कमीशन लिए होंगे, जो भी इनके बीच का होगा आपस में।
अब इसने किसको अप्रोच किया? यूएसए वाले को। यूएसए वाले को अप्रोच किया और यूएसए वालों को भी इसको कमीशन देना पड़ा होगा। ये कमीशन किसको देगा? यूएसए वाले को। देखो कमीशन का भी चलता रहता है, तभी ये काम करते हैं। अब यूएसए वालों ने क्या करा, पब्लिक को बोला कि आप इस कंपनी के शेयर खरीदो और।
डिपॉजिटरी रिसिप्ट्स। ग्लोबल का मतलब एक कंट्री से रिलेटेड नहीं है, सारे कंट्री से रिलेटेड है, और इसको शॉर्ट फॉर्म में हम बोल देते हैं GDR. ठीक है, बहुत सारी कंपनी ऐसे एग्जांपल है जो कि इस तरीके का काम करती है। अगर मैं इस कंपनी के एग्जांपल लूं ADR के, तो इंडिया के अंदर डॉक्टर रेड्डी ये दवाई बनाने की कंपनी है, जो कि आपने अभी देखा होगा मैक्स हॉस्पिटल जो है ये इसी के अंडर पहले था, रेनबैक्सी वगैरह इसी के अंडर था, तो डॉक्टर रेड्डी हो गया, या फिर आपका इन्फोसिस हो गया जो सॉफ्टवेयर बनाने की कंपनी है, HDFC का तो नाम सुना ही होगा। इन सभी को पैसे की जरूरत पड़ी तो इंडिया से जब ये थक गए पैसे रिसीव करने में तो इन्होंने सहारा लिया यूएसए का। तो इन सभी कंपनी का ADR भी है, क्योंकि इसने सहारा किसका लिया, यूएसए का। सेम ऐसे अब बहुत सारी कंपनी है जो कि अमेरिका के साथ साथ दूसरे कंट्री का भी सहारा उसने लिया पैसे इकट्ठा करने के लिए, तो उसने क्या इशू किए होंगे, GDR इशू किए होंगे। ठीक है, ऐसे ही अब बाहर वाले कंपनी को मान लेते हैं कि यूएसए वाले कंपनी को, यहां के यूएसए हो चाहे आपका यूके हो चाहे आपका चाइना हो, किसी और कंपनी को पैसे की जरूरत पड़ेगा तो वो ऐसे ही एक जाएगा ओवरसीज के, वहां के कस्टोडियन जो होगा वहां के हिसाब से कस्टोडियन ओवरसीज, और वो फिर आएगा इंडिया वाले के पास। देखो जब हम दूसरे के पास जाते हैं तो बोलते हैं भाई तू ओवरसीज है, और ये यहाँ पे आएगा तो ये बोलेगा तू ओवरसीज है, ठीक है ना। ओवरसीज मतलब हमारे दायरे से बस बाहर चला गया। तो ये इसके पास आया कस्टोडियन के पास, कस्टोडियन किसके पास आया, ओवरसीज, ओवरसीज के बाद इंडिया के लोगों को पैसे इकट्ठा किए और इस तरीके से मिल गया। तो अगर इंडिया से पैसा बाहर वाली कंपनी ने इकट्ठा किया है तो डिपॉजिटरी रिसिप्ट्स तो है, लेकिन कहां से रिसीव किया, तो उसको हम बोलते हैं IDR. IDR एग्जाम्पल इंडिया से अभी तक ज्यादा कंपनी नहीं, नहीं एक दो कंपनी ने ही किया होगा, जिसमें से एक कंपनी स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक है। स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक ने इसी तरीके से IDR से अपने कुछ पैसे इकट्ठे किए हैं। तो बेसिकली देखो GDR, IDR या फिर आपका GDR और IDR और ADR बेसिकली है क्या, ये कंपनी के शेयर्स ही है। लेकिन हम दूसरी कंपनी में जब पैसे को लेने जाते हैं तो शेयर्स का नाम बदल गया, उसका नाम क्या हो गया, अगर यूएसए से लेने गए ADR हो गया, अगर पूरे पूरे विश्व से पूरे वर्ल्ड से लेंगे तो GDR हो गया, अगर बाहर का पर्सन इंडिया में आ जाएगा लेने तो उसके लिए माना जाएगा IDR, ठीक है ना। तो बेसिकली ये क्या है, शेयर्स, क्योंकि दूसरे कंपनी से फॉरेन इन्वेस्टर से पैसे लिए जा रहे हैं इसलिए उसका नाम बदल गया। डिपॉजिटरी रिसिप्ट्स क्या होता है, शेयर्स एक है उसको हम 10 के कन्वर्ट करके एक पॉइंट बना देते हैं, तो उसको क्या बोल देते हैं हम, डिपॉजिटरी रिसिप्ट्स बोल देते हैं उसे। और जिस कंट्री के अंदर गया उसके कंट्री का पहला अल्फाबेट लगा दिया गया, तो डी आर तो वो हो गया डिपॉजिटरी रिसिप्ट्स, और पहले कंट्री का फर्स्ट अल्फाबेट क्या बन गया, अगर यूएस में है तो आपका ए है अमेरिका, ADR पूरे विश्व में है, GDR, और फिर इंडिया से रिसीव करेगा तो, तो आपको कुछ कंपनी के नाम भी इसके अंदर याद करने होंगे। जैसे मैंने बताया कि ADR में इन्फोसिस है, एचडीएफसी बैंक है, रेनबैक्सी है, जो कंपनी मुझे पता है ये अभी इन्वॉल्व है। सेम ऐसे मैं अगर आई, IDR में बोलूँ तो मुझे एक स्टैंडर्ड चार्टर्ड, ऐसे GDR में भी बहुत सारी कंपनी है, तो दो दो एग्जाम्पल आपको पता होना चाहिए। इसका फायदा क्या है भाई, जब इंडिया के अंदर पैसे नहीं मिल पाए तो बाहर से कहीं से कहीं इकट्ठा करोगे, और बाहर से नॉर्मली रेट ऑफ इंटरेस्ट जो होता है या बाहर बहुत इजीली पैसे को इकट्ठा किया जाता है, और वहां से पैसे किसमें आएंगे, डॉलर में आएंगे, और डॉलर की वैल्यू क्या है हमारी, ज्यादा है, तो इसलिए, इसलिए हम क्या करते हैं, बाहर से पैसे को इकट्ठा करते हैं। तो आपके बुक में भी मेंशन है ये ADR GDR, इसके ऊपर क्वेश्चन जरूर आएगा।